इस वीडियो में हम capital S और small s की पहचान सीखेंगे आप भी मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए ये है capital S capital S और ये है small s small s ये क्या है capital S और ये क्या है small s s से बनता है sun, sun यानी सूरज s, sun, sun यानी सूरज अब आप बताए s से क्या बनता है s sun, sun यानी सूरज, बिलकल ठीक ये है capital S capital S और ये है small s small s ये क्या है capital S और ये क्या है small s s से बनता है star, star यानी सितारा s, star, star यानी सितारा अब आप बताए s से क्या बनता है s, star, star यानी सितारा बिलकल सही ये है capital S capital S और ये है small s small s ये क्या है capital S और ये क्या है small s s से बनता है scissors, scissors यानी कैंची s, scissors, scissors यानी कैंची अब आप कोशिश कीजिए s से क्या बनता है s scissors, scissors यानी कैंची, शबाश ये है capital S capital S और ये है small s small s ये क्या है capital S और ये क्या है small s s से बनता है sop sop यानी साबन s, sop, sop यानी साबन अब आप बताए s से क्या बनता है sop, sop यानी साबन बिल्कुल ठीक चलिए अब हम capital S और small s को लिखने का तरीका सीखते हैं capital S लिखने के लिए सबसे उपर वाली लाइन से शुरू करेंगे पहले जरा थोड़ी गुलाई सी और फिर जैसे आधा दाईरा होता है पहली से दूसरी लाइन के दरम्यान और फिर इसी तरहा का एक उल्टा आधा दाईरा दूसरी से तीसरी लाइन के दरम्यान यह है capital S small s लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दिरम्यान बिलकुल इसी तरह पहले एक आधा दाइरा और फिर एक उल्टा आधा दाइरा यह है small s capital S के लिए सबसे उपर वाली लाइन से शुरू करेंगे एक आधा दाइरा पहली से दूसरी लाइन के दिरम्यान और फिर एक और आधा दाइरा दूसरी से तीसरी लाइन के दिरम्यान capital S small s के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दिरम्यान एक छोटा सा आधा दाइरा और इसी तरह का एक उल्टा आधा दाइरा small s capital s के लिए पहली लाइन से दूसरी लाइन के दिरमियान गुलाई में एक आधा दाइरा और फिर एक उल्टा आधा दाइरा यहां लाके रोक दिया capital s small s के लिए दूसरी लाइन से शुरू करेंगे और बिलकुल इसी तरह लेकिन थोड़ा छोटा सा एक आधा दाइरा और छोटा सा उल्टा आधा दाइरा small s एक मरतबा फिर कोशिश करते हैं capital s के लिए पहली से दूसरी लाइन के दिरमियान एक आधा दाइरा और फिर दूसरी से तीसरी लाइन के दिरमियान एक उल्टा आधा दाइरा capital s small s के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दर्मियान एक छोटा सा आदा दाइरा और फिर एक उल्टा आदा दाइरा यहां लाके रोक दिया small s capital s के लिए एक आदा दाइरा और एक और उल्टा आदा दाइरा पहली से तीसरी लाइन के दर्मियान ये मुकमल होता है जबके small s पहली से दूसरी लाइन से तीसरी लाइन के दर्मियान में ही मुकमल हो जाता है एक छोटा सा आधा दाइरा और फिर एक उल्टा आधा दाइरा small s चलिए अब आपने कोशिश करनी है बताईए capital S के लिए कौनसी लाइन से शुरू करेंगे सबसे उपर वाली लाइन से और क्या करना है पहले पहली लाइन से दूसरी लाइन तक एक आधा दाइरा बनाना है और बगएर पैंसिल उठाए एक उल्टा आधा दाइरा बिलकुल उसके नीचे यहां लाके रोक देंगे capital S small S के लिए कहां से शुरू करेंगे दूसरी लाइन से और क्या करना है एक चोटा सा आधा दाइरा बनाना है और फिर बगएर पैंसिल उठाए एक उल्टा आधा दाइरा और तीसरी लाइन पर लाकर यहां रोक देंगे यह क्या है small S बिलकुल ठीक, शाबाश अब आपने letter S से शुरू होने वाली चीजों के नाम बताने हैं यह क्या है sun sun यानी सूरज और यह क्या है scissors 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 यानी कैंची अब यह बताएए यह क्या है star star यानी सितारा और यह क्या है soap soap यानी साबन बिलकुल सही फिर से कोशिश कीजिए यह क्या है scissors scissors यानी कैंची यह क्या है sun sun यानी सूरज यह क्या है soap soap यानी साबन अब यह बताएए यह क्या है star star यानी सितारा पिलकुल थीक एक मरतबा फिर कोशिश करते है यह क्या है sop soap यानी साबन अब यह बताएए यह क्या है star यानी सितारा और यह क्या है scissors scissors यानी कैंची और यह क्या है sun sun यानी सूरज आपने बिलकुल ठीक बताया शाबाश अब आप इस वीडियो को बार बार री प्ले करके इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश कीजिए इस तरहाँ आप बहुत जल्द capital S और small S की पहचान सीख लेंगे